पिंजरे में कैच जंगली जानवरों को निहारने के लिए लोग बड़े शौक से चीडिया गर जाते हैं लिकिन क्या हो जब ये जंगली जानवर बिना किसी बंदिश के अचानक हमारे सामने आ जाएं सूच कर ही डर लग रहा होगा ना बगवान ना करे किसी को ऐसी सिचुएशन का सामना करना पड़े आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं ऐसी ही एक से बढ़ कर एक रोमान चाखटना है जिनने देखकर आप घर बैठे बैठे ही जंगल का एडवेंचर ले सकेंगे इस वीडियो की एक एक क्लिप ढूनने में हमें कई कई दिनों की मैनत लगी है इसलिए अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बैल प्रेस करना न भूलें तो चलिए शुरू करते हैं अनिमल एंकाउंटर ये क्लिप जिंबाववे की है यहां कुछ परिटक एक टुरिस जीप में सवार होकर जंगल की यात्रा करने निकले थे तबी जंगल के बीचो बीच उन्हें एक शेर नजर आया जिसे देखकर सैलानियों के चेहरे खिल गए लेकिन ये क्या? ये शेर तो उनकी गाड़ी का पीछा करने लगा जैसे जैसे गाड़ी आगे बढ़ रही थी वैसे वैसे ये शेर भी गाड़ी के पीछे-पीछे दोड रहा था एक खुखार शेर को पीछा करते देखकर सैलानियों की डर के मारे चीखे ही निकलने लगी ये लॉयन तब तक उनकी गाड़ी के पीछे दोड़ता रहा जब तक गाड़ी रफतार पकड़कर वहां से ओजल नहीं हो गई ये सैलानी इस एंकाउंटर को कभी नहीं बूल पाएंगे इन टुरिस्ट के कलेजे तो तब फटने लगे जब तीन बड़े बड़े शेरों ने उनकी सफारी गाड़ी को घेड लिया इसके बाद इन पड़ेटों को की डर के मारे हालत पतली होने लगी इनके पास सांसे रोक कर इन शेरों के जाने का इंतजार करने के अलावा कोई रास्ता नहीं था इन पड़ेटों की हालत तब और पतली हो गई जब एक शेर गाड़ी के एकदम करीबा कर खड़ा हो गया ज़रा कल्पना करके इस मंजर को महसूस करके देखिए वैसे जब कुछ देर बाद ये शेर गाड़ी से थोड़ा दूर हटे तो गाईड ने वहाँ से निकलने में ही भलाई समझी इसी तरह साउथ अफरिका के क्रूगर नैशनल पार्क में इस बबबर शेर को देखकर परेठक रूमांचित हो उटे और अपनी कार को उसके साथ साथ चलाते हुए उसे नजदीक से देखने का लुफ्त उठाने लगे लेकिन जंगल के राजा को अपनी बराबरी करने देना बना कहां मन्जूर था कार को अपने नजदीक पाकर शेर गुस्सा हो जाता है और सेलानियों को देखकर गुस्से में दहार ने लगता है मानो कह रहा हो इंसानों चले जाओ यहां से नहीं तो जंगल सफारी के लिए निकले इन सेलानियों के साथ एक खौफनाक वाक्या घटित हुआ एक तैंदुआ इनकी गाड़ी के पीछे से आकर इस टुरिस्ट के जूते को काटने की कोशिश करने लगा जाहिर है यह देखकर किसी की भी धड़कने तेज हो जाए लेकिन अंदर बैठे हिम्मती टुरिस्ट चुप जाब बैठे रहे धीरे धीरे जब तैंदुआ के मनसुबे और खतरनाक होने लगे तो गाड़ी को वहाँ से हटाने में ही भलाई समझी गाड़ी की आवाज सुनकर तैंदुआ घबरा कर पीछे हट गया दोस्तों इस वीडियो को लेकर हमारा टागेट है कि इसे कम से कम 2000 लाइक्स तो जरूर मिलें अगर हम लोग मिलकर इस टागेट को अचीव कर लेते हैं तो हम आपके लिए लाएंगे इससे भी ज्यादा इंट्रेस्टिंग वीडियो तो अभी इसी बात पर ठोग दीजिये अपना लाइक नामीबिया में जंगल सफारी के दौरान ये भूखा चीता सेलानियों की जीप के पासा खड़ा हुआ जिसके बाद परेटक उसे मीड दिखा कर म्याओ बुलाने की कोशिश करने लगे लेकिन चीते को तो मीड से मतलब था इसलिए वो पिछले पैरों पर खड़ा होकर गाड़ी के दर्वाजे पर चड़ते हुए ड्राइवर के एकदम करीब आ गया जिसके बाद जीप में बैठे लोगों को चीते को मीड देना ही पड़ा दव वाइरल नामा की रिक्वेस्ट है कि अपने एंटर्टेन्मेंट के लिए जंगली जानवरों के साथ बिलकुल भी मजाग न करें ये वीडियो करनाटक हाईवे का है जहां बस में बैठे लोगों का इस गुस्सा हाती से एंकाउंटर हो गया हाती को बस की तरफ बढ़ता देख अंदर बैठे लोगों की सांसे ही अटक गई लगा जैसे यमराज ने बुला ही लिया है लेकिन गनीवत रही कि बस तक पहुंचते पहुंचते हाती का गुस्सा शांत हो गया और वो बिना किसी को नुकसान पहुंचाए आगे की तरफ बढ़ गया जिसके बाद यात्रियों ने चैन की सांस ली थैंक गॉड जान बची तो लाखों पाए लेकिन जंगल से गाउं में गुसने के साथ ही ये हाती अपना आपाखो बैठा वो इतने गुस्से में था कि जिससे भी सामना हो रहा था वो उसे इधर उधर फैंक रहा था वैसे तो हाती सबसे कूल अनिमल होता है लेकिन जब उसे गुस्सा आता है तो उससे खतरनाग भी कोई नहीं होता ये वीडियो इसी बात को साबित करता है इसी तरह हाथी के गुस्से से बचने के लिए जाडियों के पीछे छिपा ये बंदा भी हाथी के गुस्से का शिकार होते होते रह गया एक पल के लिए तो ऐसा लगता है कि ये बंदा गया लेकिन जब इस बंदे ने confidence के साथ चिलाते हुए हाथी को छड़ी दिखाई तो हाथी पीछे सरकने लगा और जंगल की ओर चला गया साउथ अफरिका के Kruger National Park में बने हाइवे पर एक गुसाए हाथी ने कई कारों को रोक रखा है हाथी के गुसे को देखते हुए कोई भी कारवाला आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं कर रहा है लेकिन कोई समझ नहीं पा रहा था कि आखिरी हाथी चाहता क्या है तब ही जंगल की तरफ से हाथी का बच्चा सड़क पार करने लगता है यहां हाथी ने तब तक रास्ता रोके रखा जब तक इसके बच्चे ने सड़क पार नहीं कर ली इस दोरान सड़क पर गारियों का काफिला लग गया लेकिन किसी ने भी गजरात से पंगा लेने की गुस्ता की नहीं की साउथ अफरिका के गने जंगलों में वीडियो रिकॉर्डिंग करती इस टुरिस्टीम के साथ एक डरावना वाक्या घटित हो गया रिकॉर्डिंग के दौरान ही एक विशाल का एक गोरिला कैमरामेन की तरफ बढ़ा और उसकी टांग पकड़कर गसीटते हुए जाडियों में ले जाने लगा और कुछ दूर गसीटने के बाद उसे छोड़ दिया शायद वो ये समझाना चाता था कि वो चाहे तो टुरिस्ट को मार भी सकता था वैसे टुरिस्ट की हिम्मत भी काबिले तारीफ थी इस दर्मियान वो बिलकुल भी नहीं घबराया और चुप चाप फिर से अपने साथियों के पास चला गया फ्लॉरिडा में एक मगरमच जंगल के रास्ते रियाईसी इलागे में गुश जाता है और अपने ताकत वर पंजों से लोही की मजबूत सलाखों को तोड़कर अंदर गुश जाता है इस विशाल काई मगरमच को देखकर वहां के लोगों की सिट्टी पिट्टी ही गुमो जाती है यहां जंगल में सफारी करने आये टुरिस्ट सेट अप लगा कर लंच की तयारी कर रहे थे तब ही पास के तालाब से निकल कर एक क्रोकोडाइल वहां आ जाता है और वहां रखे बियर बॉक्स पर कबजा जमा कर बैट जाता है अब इन सैलानियों ने उसे हटाने की लाग कोशिशे कर ली लेकिन मगरमच अपनी जगे से हिला तक नहीं फिर भी टुरिस्ट उसे बगाने की कोशिशे करते रहे तो वो मगरमच उस बियर बॉक्स को ही अपने जबडे में दबाकर पानी में चलता बना स्विमिंग का मज़ा ले रहे इस बंदे की हालत उस वक्त कराब हो जाती है जब एक शार्क तेरते हुए उसके एकदम पेट के नीचे से निकल जाती है इसके बाद इस शक्स की जो हालत होती है वो आपके सामने है दोस्तों ये वीडियोज बनाने में हमें कई दिनों की महनर लगती है तब जाकर ये वीडियो तयार हो पाता है इसलिए इन वीडियोज को देखकर हमें कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दें और अगर आप हमारे वीडियोज दिल से पसंद करते हैं तो हमें सूपर थैंक्स देकर सपोर्ट भी कर जटे है तमिलनाडू में नीलगीरी की पहाडियों के बीच बने जंगली रास्तों से ये बाइकर किसी भी अन्होनी से बेखबर अपनी मस्ती में जा रहा था गुमावदा रास्तों से गुजरते हुए जैसे ही उसकी बाइक मुड़ी आगे का मनजर देखकर उसकी हालत खराब हो गई उसके सामने जंगली भालू का एक जुन्ड बैठा हुआ था इसके बाद राइडर ने अपनी बाइक उनसे कुछ ही दूरी पर रोग दी और भालू के वहाँ से हटने का इंतजार करने लगा लेकिन मजाल है जो भालू रास्ता दे दे उल्टा कुछ समय बाद अचानक एक भालू उसकी तरफ दौरने लगा जिसके बाद घबराया बाइकर वहाँ से फॉरण 9-211 हो गया यहाँ इस कैमरामेन की हालत तब पतली हो गई जब यह भालू उसकी तरफ दौरते हुए हमला करने को लपके लेकिन इस फोटोग्राफर ने हिम्मत से काम लिया और वहाँ से भागा नहीं यह देखकर भालू को ही उल्टे पाव भागना पड़ा वैसे इस कैनेडियन टूरिस्ट लड़की का एक औरेंग्टन के साथ एंकाउटर देख आप भी डर के मारे चीक पड़ोगे क्योंकि यह जानवर लड़की का हाथ पकड़ कर उसे अपने साथ ले जाने लगता है लड़की खुद को छुड़ाने की जितनी कोशिश करती है उतना ही कसकर पकड़ लेता है प्रेंग्टन को खाने का समान देते हैं ताकि हाथ छोड़ दे लेकिन लगता है आज इस एनिमल ने लड़की को नहीं छोड़ने का ठान रखा है लड़की अब घबरा जाती है उसके साथ ही एक बार फिर औरेंटन को खाना दिखाते हैं तब कहीं जाकर ये जंगली जानवर बिचारी लड़की का पीछा छोड़ खाने की तरफ भाग जाता है लड़की एक सेकिंड के भी देरी किये बिना वहां से भाग जाती है न्यू साथ वेल्स के टट पर बॉड़ेरी नेशनल पार्क में हुआ ऐसा अधबुत अनकाउटर अपने पहले नहीं देखा होगा जिसमें एक ऑक्टोपस एक गोता खोर का गोप्रो कैमरा चुरा लेता है पंद्रा वर्षिय जैसील ओफेस जर्विस उस वक्त खाडी में स्नौकलिंग कर रहा था परियाप्त दूरी से ऑक्टोपस के फोटोज क्लिक करते समय ऑक्टोपस ने उसके कैमरे को जकर लिया और काफी कोशिशों के बाद कैमरे को छोड़ा ये वीडियो वेस्ट मिडलेंड सफारी पार्क यूके का है यहां इस ओडिकार को देखकर इन बंदरों के सिर पर शरालत सवार हो जाती है पहले तो इसमें से एक बंदर तार का वाइपर तोड डालता है इसके बाद अपने एक और साती के साथ मिलकर उसकी नमबर प्लेट भी तोड डालता है इस वीडियो में इतना ही आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा और हाँ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिलकुल न भूले मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में